हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो स्वागत है आप सभी का इस अमेजिंग चैनल, इस, इस अमेजिंग चैनल पे जिसका नाम है Unacademy NEET, और आप लोग मुझे देख रहे हैं Unacademy NEET live daily 2.0 के ऊपर। तो बच्चों आज जो हम लोग बातचीत करने वाले हैं वो है किसके बारे में? वो है बच्चों कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज एंड मिरर्स के बारे में, कि लेंसेज और मिरर्स को जब एक साथ रख दिया जाता है तो उनके रिजल्टेंट की बातें हम किस तरीके से करते हैं, ये हम आज देखने वाले हैं बच्चों। ठीक है, तो जल्दी से मुझे ये बता दो बच्चों, आप लोग मुझे देख पा रहे हैं या नहीं? क्लियरली विजिबल है? कोई हैरानी परेशानी सब दिख रहा है? चलो जल्दी से अंगूठे दिखा दो अगर चैट बॉक्स में अगर आप मुझे देख पा रहे हैं तो। ठीक है, हेलो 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 हाय। अच्छा चलिए भाई शुरू करते हैं। तो भाई देखो ऐसा है, जब आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं उसमें लेंसेज और मिरर्स की बातें होने वाली हैं, और जैसे ही लेंसेज और मिरर्स की बातें होती हैं, ऑब्वियस सी बात है कि भाई एक लेंस है एक मिरर है तब तो क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। लेकिन क्या सर ऐसा कोई रामबाण है कि एक लाइन से एक हमने एक फॉर्मूला लगाया और सारे सवाल सॉल्व हो जाए? बिल्कुल है, क्यों नहीं है? सीधी सी बात है, जोड़ने घटाने की बात रह जाती है बस। ऐड और सब्ट्रैक्ट कर सकते हो क्या? अगर हाँ तो सारे क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो सकते हैं, बहुत आराम से, सीधे सीधे एक ही फॉर्मूला लगा के। ठीक है, मेरा हमेशा से टारगेट ये रहता है कि मैं सारे क्वेश्चंस को जितने कम हो सकता है उतने कम फॉर्मूले यूज करके ही क्वेश्चंस को सॉल्व कर डालूं। But before we start with today's session, the first thing is that a little bit of introduction about myself. ठीक है बच्चों, तो मेरा नाम है Anu Gupta and I clear JEE long time back. पिछले पंद्रह सालों से मैं uh, हजारों बच्चों को डॉक्टर या आईआईटी बनाने का जो उनका सपना था उसको पूरा करने में उनको हेल्प कर चुका, कर चुका हूँ। और अब आपकी बारी है, क्योंकि ये काम जो, जो मैंने किया है वो मैंने किया है या मैं कर रहा हूँ एक्चुअली कोटा में रह के, जहाँ पे बहुत सारे बच्चे हर साल यहाँ आते हैं और अपने आंखों में सपने संजोए और वो एक मतलब एक अपने ड्रीम कॉलेज या ड्रीम सीट पे पहुंचने की पूरी पूरी इच्छा रखते हुए, और वो, वो एक्चुअली उसे हासिल भी करते हैं। और मुझे भरपूर उम्मीद है बच्चों कि आप भी इस साल सारा का सारा जो, जो कोटा का मटेरियल है, पढ़ाने का तरीका है, पेडागॉगी है, वो सारी की सारी आपको मुहैया हो रही है आपके घर पे। और I, I really do hope कि आप इसका पूरा पूरा फायदा उठा के और अपना जो एक मुकाम है उसे आप हासिल कर लेंगे बच्चों। अगर आपको हम लोगों से जुड़ना है तो हमारा टेलीग्राम का चैनल है। टेलीग्राम का चैनल कैसे एक्सेस करना है, पहले टेलीग्राम की ऐप डाउनलोड कर लेना, फिर वेब ब्राउजर में जाना, ये वाला यूआरएल डालना, ठीक है। उसके अंदर आपको हमारे जितने भी टेलीग्राम चैनल्स हैं उन सबके लिंक मिल जाएंगे। अगर आप नीट की बात कर रहे हो तो नीट या जेई या इलेवन ट्वेल्थ जो भी आपको ज्वाइन करना है उसके कोरस्पॉन्डिंग आप सेक्शन ज्वाइन कीजिए और बन जाइए हमारी टीम का हिस्सा, ताकि आपको ये भी पता चलता रहे कि हम लोग क्या-क्या आपके लिए लेकर आ रहे हैं, हर चीज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। ऑल अब अगर हम बात करें इस बात की कि क्या-क्या हम ऑलरेडी आपको पढ़ा चुके हैं, उसका क्या करना है, तो भाई जो, जो वीडियोस हम, हम आपके लिए ऑलरेडी ला चुके हैं, बहुत सारे वीडियोस हमने बिल्कुल बढ़िया से आपके लिए बना के रखे हुए हैं किलर विजुअलाइजेशन के साथ। तो वो जो वीडियोस हैं वो आपको कहाँ मिलेंगे, वो वीडियोस मिलेंगे आपको यहाँ पे। ये है वीडियो बुक, इसको आप एक्सेस कर सकते हैं इस वाले यूआरएल को अपने वेब ब्राउजर में डालने के बाद।
इस यूआरएल को अपने वेब ब्राउजर में डालोगे, वीडियो बुक मिल जाएगी, सारे वीडियोस की बिल्कुल बढ़िया प्लेलिस्ट बनी हुई है, लाइन से क्लिक करते जाओ और अगला अगला वीडियो देखते जाओ। वो पूरे यूट्यूब के ऊपर हजारों लाखों वीडियोस के अंदर भटकने की, अपना टाइम वेस्ट करने की कोई आवश्यकता आपको नहीं है। Unacademy का सब्सक्रिप्शन जो लेना होता है, ये क्यों लेना होता है या क्या इसका फायदा होता है? तो Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेने का जो बेसिकली फायदा है वो ये है, या ये कहो कि यूट्यूब के ऊपर क्या फायदा है। तो यूट्यूब तो सर, यूट्यूब पे तो आप लोग आप लोग सब कुछ पढ़ा ही रहे हो, तो हम Unacademy का सब्सक्रिप्शन क्यों लें? बहुत ही बढ़िया सवाल है भाई। देखो साथ वाली बात है, ठीक है, और साथ जितना लंबा उतना बेहतर, ठीक है। तो अगर आप जैसे आप NEET 2021 की अगर आप बात करो तो उसमें देखो देखो बच्चे छह महीने बचे हुए हैं, तो आप चाहो तो छह महीने का सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं। लेकिन उसमें बस एक ही पंगा ये हो सकता है कि NEET 2021 की अगर मैं बात कर रहा हूं तो वो हो सकता है एक साल या दो, सॉरी एक साल एक महीने या दो महीने पीछे हो जाए। और अगर वो पीछे हुआ और अगर तब भी आपने छह ही महीने का सब्सक्रिप्शन ले रखा होगा तो मोस्ट प्रॉब्ली लास्ट का एक या दो महीने आपके पास गाइडेंस नहीं बचेगी, फिर शायद आप तीन महीने का सब्सक्रिप्शन और लोगे, ठीक है। तो कुल मिला के आप फोर्टी थाउजेंड खर्च करोगे, इससे अच्छा आप ऑलमोस्ट थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज में आप एक पूरे एक साल का सब्सक्रिप्शन एक साथ ले सकते हैं बच्चों, ठीक है। अच्छा, और इससे और फायदे क्या हैं, कैसे हम आपको हेल्प करते हैं, वो मैं towards the end of the session बताऊंगा। कोड आप ये वाला यूज करेंगे आप, और not only for NEET, for JEE, for eleven twelve, for UPSC, for any any of the courses of available on on Unacademy. ये जो कोड है ये कोड हर जगह काम करता है। तो आप अगर आप यूज कर रहे हो, आपको तो मैं वैसे पढ़ा ही रहा हूं, लेकिन अगर आप यूज कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपके फ्रेंड्स, फैमिली, पड़ोसी, रिश्तेदार कोई भी Unacademy का कोई भी सब्सक्रिप्शन अगर ले रहे हैं किसी भी कोर्स का, तो आपका फर्ज बनता है कि आप ये वाला कोड उनको सजेस्ट करेंगे और सिर्फ सजेस्ट ही नहीं करेंगे, उनसे यूज करवाएंगे, क्योंकि इससे एक्चुअली मुझे भी फायदा मिलता है। उनको तो टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल ही जाएगा, साथ में मुझे मेरा फायदा मिलता है, मुझे फायदा ये मिलता है कि मेरी जो Unacademy में स्टैंडिंग है वो थोड़ी सी बढ़ जाती है। यूनिवर्सल कोड है बच्चों ये वाला, ठीक है। अच्छा, और एक और चीज़ है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन। आइकॉनिक में क्या होता है, एक पर्टिकुलर इंसान आपके लिए बिल्कुल असाइन किया जाएगा Unacademy की तरफ से, जिसने, सुनना ध्यान से, जिसने अपना खुद का नीट एक बहुत तगड़ी रैंक पे क्लियर किया होगा। अगर ऐसा इंसान लगातार आपको हेल्प कर रहा है, वो आपको गाइड करेगा, एक एक कल, मतलब अकेले आपको पर्सनली आपको गाइड करेगा, आपके टेस्ट का एनालिसिस करेगा, हर तरीके से वो आपको हेल्प करेगा, प्लानर बनाएगा, आपको आपके वर्कशॉप मतलब वो वो करेंगे, मतलब अरेंज करवाएंगे। और इन सब चीज़ों के लिए ऑब्वियसली बात है, जो उनकी पर्सनल आपको यहाँ पे अटेंशन मिल रही है, इसलिए आपका यहाँ पे थोड़ी सी फीस प्लस से ज़्यादा है। कोड यहां पर भी काम कर रहा है, Anu ten is the code, Anu क्योंकि अनु मेरा नाम है, टेन क्योंकि टेन परसेंट का मैक्सिमम डिस्काउंट आपको ये वाला कोड डालने से किसी भी चीज के अंदर मिल जाता है। चलिए भाई शुरू करते हैं आज का session, और वो है combination of lenses and mirrors, ठीक है। लेंसेज और मिरर्स, और इसको पढ़ते टाइम सबसे पहली जो बात मेरे दिल में आती है वो है चश्मे।
पावर की बात सुनते ही पहली चीज मेरे दिमाग में यही आती है, चश्मा लगाओ, चश्मा, चश्मा। ये भाई हम लोगों ने चश्मे लगा रखे, सबकी पावर होती है, ठीक है, minus one, minus two, plus one, plus two, कोई अलग अलग पावर्स होती है, ठीक है। अच्छा, आपने ये तो सुन लिया कि भाई लेंसेज की पावर्स होती हैं, जिसको हम लोग ऑप्टिकल पावर के नाम से जानते हैं। लेंसेज की पावर होती है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, लेंसेज की तो पावर होती है, लेकिन आ, क्या मिरर्स की भी पावर होती है? तो सच्चाई ये है कि हाँ, जो पावर होती है वो लेंस की भी होती है, मिरर की भी होती है, दोनों की होती है बेटा पावर, ठीक है। तो अगर लेंस की भी पावर है, मिरर की पावर है, क्या होती है power? That it is the ability of an optical element. Element मतलब lens, mirror, slab, prism, plane mirror, कुछ भी, ठीक है, वो होता है ये प्रिज्म, सॉरी वो होगी, वो होते हैं ऑप्टिकल एलिमेंट्स, ठीक है। तो क्या होता है ये चीज? Optical power is the ability of an optical element to converge an incident parallel beam. अगर जैसे कनकेव मिरर की मैं बात करूं, ठीक है, अगर इसके ऊपर एक इंसिडेंट बीम आई, यहां से आई, यहां से आई और वो कन्वर्ज करके यहां पहुंच गई, तो वाकई ये कन्वर्ज करा पाए, इसीलिए इसकी हम ये कहेंगे इसकी पावर पॉजिटिव है। जो कन्वर्ज करा पाते हैं उनकी पावर पॉजिटिव बताई जाती है, जो डाइवर्ज कराते हैं उनकी पावर नेगेटिव बताई जाती है। जो पैरेलल बीम को पैरेलल ही छोड़ देते हैं, फॉर एग्जाम्पल प्लेन मिरर, अगर प्लेन मिरर इस तरीके से है, यहां से एक बीम आई इधर को चली गई, फिर एक बीम यहां से आई वो इधर को चली गई, तो जो पैरेलल बीम आई वो पैरेलल ही चली गई। इस बात का मतलब ये हो गया कि इसकी पावर क्या है, इसकी इसकी पावर ही नहीं है, इसकी पावर है जीरो, इसकी पावर है पॉजिटिव। कोई अगर डाइवर्जिंग लेंस होता, अगर एक लेंस इस तरीके का होता, पैरेलल बीम आती, इनका नाम है डाइवर्जू, काम है डाइवर्जियाना, तो ये जो पैरेलल बीम आती ये उसको फैला देते, ठीक है। अगर कन्वर्ज करते हैं तो हम कहते हैं कि इनकी पावर पॉजिटिव है, डाइवर्ज करते हैं तो हम कहते हैं इनकी पावर नेगेटिव है, और कुछ नहीं करते हैं, पैरेलल बीम को पैरेलल छोड़ देते हैं तो उनकी पावर जीरो है। तो आपने देखा मैंने मिरर भी बनाया, प्लेन मिरर बना, कर्व मिरर बनाया, प्लेन मिरर बनाया और लेंस बनाया। इस केस में पावर जो आएगी वो नेगेटिव आ जाएगी। अब जल्दी से तैयार हो जाओ बच्चों, क्योंकि अब मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछने वाला हूं। जल्दी से मुझे बताओ, इस केस में यहां पे, यहां पे जो पावर आएगी वो नेगेटिव आएगी कि पॉजिटिव आएगी? अभी अभी बताया, जल्दी से बताओ। ये इनकमिंग पैरेलल बीम को फैला रहा है, और अगर ये फैला रहा है तो पावर आएगी नेगेटिव। ये इनकमिंग बीम को कन्वर्ज कर रहा है, समेट रहा है, तो इसकी जो पावर आएगी वो पावर आएगी पॉजिटिव। समझ में आ रही है बात बच्चों? ठीक है, कोई हैरानी परेशानी तो बताते जाना, और अगर नहीं है समझ में आ रहा है तो बस प्यार दिखाते जाना, ठीक है। अच्छा आगे बढ़ते हैं। डोपामीन रिलीज हुआ, क्या बात है।
चलिए ये, ये वाली बातें समझ में आ गई। अच्छा ये बताओ फोकल लेंथ के बारे में क्या कह सकते हैं, एफ के बारे में क्या कह सकते हैं? शायद आपको पता होगा, आपने, मैंने आपको कई बार बताया, एफ जो होता है कन्वर्जिंग लेंस के लिए एफ पॉजिटिव होता है, डाइवर्जिंग लेंस के लिए एफ जो होता है वो नेगेटिव होता है। ये वाली बात बताई हुई है आपको, कन्वर्जिंग लेंस के लिए एफ पॉजिटिव है, डाइवर्जिंग के लिए एफ नेगेटिव है। अब एक बात समझने की कोशिश करना, मान लो कि मैंने यहां पे एक लेंस बनाया ये वाला, ठीक है। अब एक केस में तो यहां पीछे से दो ये पैरेलल बीम आ रही थी, ये पैरेलल बीम आ रही थी। अगर इसकी फोकल लेंथ कम होगी तो ये ज्यादा कन्वर्ज करेगा, और अगर इसकी फोकल लेंथ, अ, ज्यादा होती इसका मतलब ये कम कन्वर्ज कर रहा है। कहने का मतलब फोकल लेंथ अगर ज्यादा है तो कन्वर्जिंग एबिलिटीज कम है, यानी पावर कम है। फोकल लेंथ अगर ज्यादा है तो पावर कम है, फोकल लेंथ अगर कम है तो पावर ज्यादा है बच्चों, ठीक है। और अगर ऐसा हो रहा है तो इस केस में क्या होगा, फोकल लेंथ, अब सीधी सी बात है पावर जो होती है वो पावर सीधे सीधे, अ, वन बाय एफ के बराबर हो जाती है, ठीक है। और जब मैं, मैं लेंस के केस में बात करता हूं तो लेंस के केस में तो बिल्कुल बढ़िया से ये जो पावर की वैल्यू है P is equal to one by F हो जाता है। ये होता है P for lens, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन है। यहां पे अगर फोकल, फोकस या फोकल लेंथ है, अगर वो होती है मीटर्स में, तो उस केस में पावर जो लिखी जाती है वो लिखी जाती है डायोप्टर्स में, ठीक है। तो जैसे हमारी आंखों के लिए, आंखों का के लेंस की अगर मान लो जो पावर है वो माइनस वन है, तो अगर पावर माइनस वन तो वो उसकी यूनिट एक्चुअली डायोप्टर्स होती है। <clears throat> तो पावर अगर माइनस वन है तो यानी कि फोकल लेंथ भी यहाँ पे अगर ये पी, पी को, पी एल को अगर मैं माइनस वन बोल देता हूं, मतलब एफ भी माइनस वन हो गया। इसका मतलब ये है कि वो जो लेंस है वो एक डाइवर्जिंग लेंस है, एफ नेगेटिव है, और वो एक वो एक डाइवर्जिंग लेंस है और उसकी फोकल लेंथ वन मीटर है, ठीक है। इस तरीके से हम लोग इन दोनों को इन दोनों को आपस में कनेक्ट करते हैं। ये हुई बात लेंस की। और लेंस के लिए पावर की जब हम बात करते हैं तो ये कोई बहुत अटपटा नहीं लगता, ये एक नॉर्मल सी बात लगती है, हाँ सर ये तो होता ही है, इसमें कौन सी नई बात है। नई बात तब होती है जब हम मिरर के बारे में बात करते हैं, ठीक है बच्चों। अब जैसे ये मिरर है, इस मिरर के केस में पहले मुझे एफ के बारे में बताओ, एफ यहां पे नेगेटिव होता है कि पॉजिटिव होता है? कन्वेक्स मिरर का एफ, रे बीम ऐसे आ रही थी, बीम ऐसे आ रही थी और बाद में डाइवर्ज हो गई, फैल गई, बीम आ रही थी ऐसे तो यानी कि पॉजिटिव इसी डायरेक्शन में था, फोकस यहां पर है, इसका मतलब ये तो सेंटर कर्वेचर हो गया, ये फोकस है, इसका मतलब एफ की वैल्यू पॉजिटिव आ गई। ऐसे अगर मैं यहां पे देखूं तो एफ की वैल्यू क्या आएगी, यहां पे देखेंगे तो यहां पे एफ जो होगा वो नेगेटिव आ जाएगा। ये बात समझ में आ रही है क्या? लेकिन अगर मैं यहां पावर की बात करूं तो पावर देखी जाए तो यहां पावर आएगी, ये तो फैला रहा है तो नेगेटिव आएगी, जबकि ये एक्चुअली कन्वर्ज कर रहा है तो यहाँ पावर पॉजिटिव आएगी। प्लीज नोट, पिछले वाले में दोनों का साइन आपस में सेम आ रहा था, चाहे कन्वर्जिंग लेंस हो चाहे डाइवर्जिंग लेंस हो, कैसा भी हो, दोनों का साइन आपस में सेम आ रहा था तो पावर सीधे सीधे वन बाय एफ हो गई थी। लेकिन अब जब मैं यहाँ मिरर के केस में बात करता हूँ तो P for mirror, power for a mirror is given by one upon F mirror with a minus sign. Please note, अब हो सकता है आपको ये लग रहा हो कि सर हमारे जहाँ, हम जहाँ पढ़ते थे या जब हमने पहले पढ़ा हुआ है, स्कूल में पढ़ा है या कहीं पे पढ़ा है, तो सर हमने तो सीधे सीधे एक फॉर्मूला पढ़ लिया था बस, ये one by F mirror is equal to one by F या one by F equal is equal to one by F minus two by F L, ऐसे करके एक फॉर्मूला पढ़ लिया था कुछ तो ऐसा, एक फॉर्मूले से सारे सवाल हो जाते थे सर। हाँ हो जाते थे, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि वहाँ पे सिर्फ एक लेंस और एक मिरर होता था। मैं आपको जो बताना चाह रहा हूँ इसमें इसके साथ, इसके साथ साथ हम पावर को भी पढ़ लेंगे और उस पावर की हेल्प से, पावर की पावर से हम बिना किसी फॉर्मूले को घोटे सारे सवाल लाइन से सॉल्व कर सकते हैं, बहुत बढ़िया से, शानदार तरीके से। ठीक है बच्चों, तो इसलिए ये, ये वाली बात समझ में आ गई आपको। लेंस के केस में चाहे वो कन्वर्जिंग हो, चाहे वो कन्वर्जिंग हो, चाहे डाइवर्जिंग हो, पावर इज हमेशा one by F. Simple, power is always one by F. F is in metres तो पावर इज इन डायप्टर्स। ठीक है, अच्छा, इन केस ऑफ मिरर्स, चाहे वो कन्वर्जिंग हो चाहे डाइवर्जिंग हो, चाहे वो कनकेव हो चाहे वो कन्वेक्स हो, मिरर्स के केस में power is always given by minus one by M, minus one by F M. ठीक है, इस बात को ध्यान रखना बस। ठीक है, ये दो बातें हैं, पावर का मुद्दा इतना ही होता है, समाप्त हो गया। ठीक है, अब हम आते हैं सर काम की बात पे कि सर क्वेश्चन कैसे सॉल्व करने ये बताइए आप। तो देखो भाई देखो, बहुत सिंपल बात है। ठीक है, आपने शायद लेंस के लिए कोई फॉर्मूला याद कर रखा होगा, एक आध दो, दो लेंस अगर लगे हुए हैं तो उसके लिए, उसके लिए कैसे करते हैं। देखो सिंपल सी बात है, पहली बात वेरी इंपॉर्टेंट, हम जितने भी क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं या जितने भी तरीके हम लोग देख, ज-, इस तरीके से हम जितने भी, अ, क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं वो सिर्फ वो वाले हैं। प्लीज नोट बच्चों, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है, वो सिर्फ वो वाले हैं। बिल्कुल रिया, रामबाण आ रहा है बहुत तेजी से उड़ता हुआ, ठीक है, हाँ, तो ये रामबाण कहता हूँ एक्चुअली मैं, मेरे, अ, जो ट्रिक्स है, टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं उनको राम, रामबाण कहता हूँ। तो वो रामबाण की ही बात हो रही है यहाँ पे। बात यहाँ पे ये है कि रामबाण एप्लीकेबल सिर्फ कहाँ पर है, जब दो लेंसेज या मिरर, लेंस में या मिरर जिसकी भी बात हो रही है, जिसका भी इक्विवेलेंट निकाला है, वो एक दूसरे से चिपके हुए हों, बहुत पास रखे होंगे तभी चलेगा, दूर दूर रख दिए फिर नहीं चलेगा, और वैसे दूर दूर रख दिए तब कुछ भी नहीं चलता। एक बात मैं आपको पहले बता दूँ, एक छोटी सी बात है, आगाह कर दूँ मैं आपको। कभी-कभी कुछ किताबों के अंदर से लिखा होगा एक लेंस यहाँ था, फिर कुछ दूरी पे एक और लेंस यहाँ था, अब बताइए कि इसकी फोकल लेंथ क्या होगी, ये डिस्टेंस दे रखा है।
तुम बोलो तो मैं फॉर्मूला ही बता देता हूँ, one by F one plus one by F two sorry one by F one plus one by F two minus D by F one F two, ये फोकल लेंथ का फॉर्मूला है एक। लेकिन मुझे ये ज्यादा समझ में नहीं आता, क्यों? क्योंकि ये फॉर्मूला सिर्फ एक ही केस के लिए वैलिड है कि अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे रखा होता तो इमेज कुछ इस तरीके से बनती और ये इस ये वाला लेंस उस इमेज को मान लो फाइनली यहां बना देता, तो इसको फोकस बोल देते हैं। अब कब? अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे रखा होता तो। ऑब्जेक्ट कहीं और रखते तो फिर ये इस समय में बिगड़ जाती, फॉर्मूले नहीं लगते। और सबसे बड़ी बात यह है कि फिर मिरर कहाँ मानते, लेंस कहाँ मानते, यहाँ मानते कि यहाँ मानते कि बीच में मानते, कहाँ मानते, उसके लिए अलग फॉर्मूला होता है इसको घोटने के लिए। अरे इससे अच्छा चुपचाप अगर ऑब्जेक्ट यहाँ रखा है, इस लेंस से इमेज बनाई, इस इमेज को फिर से लेंस बना के, भाई कम से कम फॉर्मूले याद रखोगे ना आप। हमारी कोशिश हमेशा क्या रहेगी, कम से कम फॉर्मूले याद रखने की या ज्यादा से ज्यादा हर, हर सवाल के लिए सवाल एक फॉर्मूला घोट लें क्या? हम क्या करते हैं, यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, लेंस रखा, उसकी वजह से एक इमेज निकाल दी, ठीक है, वो इमेज इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी, तो दो बार लेंस फॉर्मूला ही तो लगाना है, ठीक है, उससे बहुत बेहतर होगा कि हम उससे सवाल सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। क्योंकि यहां पे तो क्या है, पहले तो फोकल लेंथ का फॉर्मूला याद होना चाहिए, फिर फोकल लेंथ की पोजीशन का फॉर्मूला याद होना चाहिए, ठीक है, मतलब इस इक्विवेलेंट लेंस की पोजीशन का फॉर्मूला याद होना चाहिए, उसके बाद फिर लेंस में का फिर लेंस फॉर्मूला और लगाना पड़ेगा। इससे अच्छा है दो बार लेंस फॉर्मूला लगा लो ना यार, टाइम भी बचेगा और याद भी नहीं रखनी पड़ेगी भांति भांति की चीजें, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, हम उन्हीं केसेस में इक्विवेलेंट फोकल लेंथ निकालने की कोशिश कर रहे हैं बच्चों, जहां पे ये लेंसेज या मिरर्स या जिन भी चीजों की बातें हो रही हैं वो बहुत करीब में रखे हों, ठीक है। तो अगर बहुत करीब रखे हैं तो आइए करीब की बात करें। एक मान लो लेंस यहां पर था, सुनना ध्यान से, अब आ रहा है रामबाण, एक और लेंस उसके बिल्कुल बगल में रखा हुआ था और ये इनका प्रिंसिपल एक्सिस था और यहां से रे घुसी उधर से बाहर निकल गई, ठीक है। अब क्या हुआ, अगर मैंने ये कह रखा है कि इसकी फोकल लेंथ तो मान लो F1 थी और इसकी F2 थी, सीधी सी बात है, सिंपल, रामबाण क्या है, नेट पावर टोटल इक्विवेलेंट जो लेंस बनता, इक्विवेलेंट जो भी चीज बनती उसकी जो पावर होती, power equivalent is equal to, और रे इंसिडेंट रे पे जाके बैठ जाओ आप, तो वो रे जितनी बार किसी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट को यूज करेगी या ऑप्टिकल एलिमेंट को यूज करेगी उतनी बार उसकी पावर ऐड करते जाओ। यूज करेगी मतलब, मतलब रे कितनी बार गुजरी इससे, अरे पहले वाले लेंस से एक बार निकली P1 जोड़ दिया, फिर उसके बाद यहां से निकल के दूसरे वाले लेंस से गुजरी फिर P2 जोड़ दिया, उसके बाद चली गई, खत्म, सिंपल। सीधे इस यहां से घुसी P1 जोड़ा, फिर P2 जोड़ा, फिर निकल गई, फिर खत्म। अब जैसे ही ये हुआ अब क्या होगा, अब सीधी, अब सीधे से एक बार, अब, अब अच्छा एक चीज और मुझे ये बताओ, कैसे आपको पता चलेगा? अगर मैं मान लो यहाँ पे कुछ लेंसेज, मिरर विरर खूब सारी चीजें बना दी, ठीक है, तुम्हें कैसे पता चलेगा? और मान लो वो सारी चीजें ऐसे किसी डब्बे के अंदर रखी है, ऐसे डब्बा पैक है, तुम्हें नहीं दिख नहीं रहा अंदर क्या है, तो तुम्हें कैसे, यहाँ से तुमने लाइट डाली, इधर से लाइट डाली, तो तुम्हें कैसे पता चलेगा कि ये चीज इक्विवेलेंटली एक लेंस है या एक मिरर है? तो सीधी सी बात है यार कि लाइट अगर यहाँ से घुस के उधर से बाहर आ गई तो इसके अंदर लेंस था, ये इक्विवेलेंटली ये चीज एक लेंस है। और अगर लाइट यहाँ से घुस के यहीं बाहर आ गई, ये तो मिरर है। समझ में आ रही बात? लाइट अगर घुस के उधर से बाहर निकल गई तो लेंस है, और लाइट अगर घुस के इधर से ही बाहर आ गई तो इसकी ये एक कुल मिला के मिरर की तरह बिहेव कर रहा है। क्या आप जल्दी से मुझे बता सकते हो बच्चों कि ये चीज एक लेंस की तरह बिहेव कर रही है या मिरर की तरह बिहेव कर रही है? चलो आदित्य, मिस्टर एक्स, रितिका, कुंज, जल्दी बताओ, अंकित, मानस, बताओ बच्चों, ये चीज कुल मिला के एक लेंस की तरह बिहेव कर रही है या मिरर की तरह बिहेव कर रही है? भाई लाइट यहाँ से घुसी, वहाँ से बाहर निकल गई, तो ये एक लेंस है या मिरर है? इक्विवेलेंटली ये क्या चीज है, लेंस है या मिरर है? जल्दी से बताओ। जब तक तुम बताओगे नहीं मैं आगे बढ़ूँगा नहीं, मैं बता रहा हूँ तुमको। हाँ जी, ये लेंस है या मिरर है मिस्टर एक्स? हाँ जी, रॉकी का आंसर आ गया, बहुत बढ़िया Rocky, Chetan, lens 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 lens, बिल्कुल सही बात है, ये एक लेंस है। और अगर ये एक लेंस है तो हम ये कह सकते हैं पी इक्विवेलेंट भी लेंस का ही लिखना पड़ेगा, तो वो हो गया one upon F equivalent. Lens में तो माइनस साइन नहीं आता है, ठीक है। ये क्या हुआ? हाँ, इक्वल टू, और ये क्या हो गया, ये भी हो गया वन अपॉन एफ वन, क्योंकि ये भी लेंस है, दूसरा भी तो लेंस ही है। और यही फॉर्मूला नहीं याद किया था आपने बचपन में, one by F equivalent is equal to one by F one plus one by F two, याद आ रहा है क्या ये फॉर्मूला? ये कब होता है? जब दो लेंसेज लगे हुए हो। अब दो क्या, तुम चार लगाओ, अगर यहाँ पे चार लेंस लगे होते तो क्या फर्क पड़ जाता? कुछ नहीं है, सबकी पावर एक एक बार ऐड होती तो one by F two plus one by F three plus one by F four आते जाते। समझ में आ रहा है क्या? तरीका समझ में आया कि नहीं आया? सिंपल है ना, बिल्कुल कुछ नहीं करना, चुपचाप पावर ऐड करते जाओ। और मजा आता है जब मिरर की बात होती है, मिरर में तो मजा ही आ जाता है, ठीक है। तो ये तो हो गया अगर दो लेंस लगे हैं। अब दो क्या चार क्या दस लगा लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, सीधे सी बात है, जितने भी लेंस लगे हुए हैं, ध्यान, एक बात ध्यान रखना, एफ की वैल्यू साइन के साथ डालना, एफ की वैल्यू साइन के साथ डालना। एक सवाल कर लेते हैं बहुत जल्दी से, बहुत तेजी से, ठीक है। क्वेश्चन है ये रहा, हाँ नहीं क्वेश्चन तो इधर है, मैं रिमोट ढूंढ रहा था। हाँ तो क्वेश्चन है ये रहा, एक क्वेश्चन ये रहा, करो भाई ये वाला सवाल क्या है। Two convex lenses of focal length 20 centimetre and 25 centimetre are placed in contact with each other, then the power of this combination is. पूछ ही पावर लिया यार, पूछ ही पावर लिया, तो पावर कैसे निकालोगे? Power would be equal to power 1 plus power 2। Power 1 क्या होगी? 1 बाय एफ वन। पावर 2 क्या होगी? 1 बाय एफ टू। दोनों ही कन्वेक्स हैं तो हम लोग कन्वर्जिंग मान लेते हैं।
ठीक है, इन जनरल ये माना जाता है, हालाँकि मैंने ये बात, ये बात आपको कई बार चीख चीख के बताया कि कन्वेक्स का मतलब कन्वर्जिंग नहीं होता है, लेकिन हम मान सकते हैं। क्यों मान सकते हैं? क्योंकि क्योंकि हम ये मान के चल रहे हैं कि उसका जो म्यू है वो सराउंडिंग म्यू से ज्यादा रहा होगा। तो one by F one, F one की वैल्यू क्या हो जाएगी बच्चों यहाँ पे? एफ वन की वैल्यू एक है बीस सेंटीमीटर, तो ये हो गया one upon zero point two, metre में कन्वर्ट कर लेना भाई, प्लस, और दूसरा हो गया one upon zero point two five. जल्दी से मुझे आज से इसका आंसर बता दो अगर तुम्हारा आ जाए तो। तो ये तो बन गया पांच, और ये क्या बन गया, ये बन गया फाइव बाय फोर ना, point two five, point five बनते ये ऊपर आ गया चार, तो इसका मतलब पावर कितनी आ गई, पावर आ गई plus nine dioptres, plus nine dioptres, और आंसर आ गया बॉम्बे। तो फर्स्ट का आंसर आ जाएगा बॉम्बे। समझ में आ गई वाली बात बच्चों सबको? सबको समझ में आ रहा है क्या? पावर समझ में आई? ठीक है, चलो अब ये हुई बात, अगर मैं बात कर रहा हूं दो लेंसेज की, ठीक है, और भी क्वेश्चन है और भी कर सकते हैं, ठीक है। Two lenses of of power ये वाला एंड ये वाला are combined to form a compound lens, उसकी फोकल लेंथ क्या होगी? तो वही है, पावर इज इक्वल टू भाई पी लेंस, इसको सॉल्व करो जल्दी से। तो P equivalent is equal to P one plus P two. P equivalent की वैल्यू क्या आएगी? पी इक्विवेलेंट की वैल्यू हो जाएगी वन अपॉन एफ इक्विवेलेंट, क्योंकि कुल मिला के तो लेंस ही है। दो लेंसेज का जो कॉम्बिनेशन है वो मिला के देगा तो लेंस ही, क्योंकि लाइट यहां से घुसेगी वहां से बाहर निकलेगी। पी वन क्या आएगा? पी वन दे रखा है, अ, टू पॉइंट फाइव, और पी टू क्या आएगा? पी टू दे रखा है टू पॉइंट फाइव, ये हो गया, और पी टू क्या दे रखा है? पी टू दे रखा है minus three point seven five, तो पी टू दिया है minus three point seven five, तो ये आ गया माइनस थ्री पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। इसको सॉल्व करके एफ इक्विवेलेंट निकाल सकते हो क्या? क्या लगता है बच्चों, कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? थ्री पॉइंट सेवन फाइव में से टू पॉइंट फाइव घटाया और उसको उल्टा कर दो बेसिकली, फिर उसको सेंटीमीटर में अगर चाहिए हो, सेंटीमीटर में पूछा है भाई, ध्यान रखना है इस बात को। चलो जल्दी से सॉल्व करके बताओ मुझे आंसर क्या आ रहा है तुम्हारा इसका, ठीक है, क्या आया इसका आंसर? ये आ जाएगा माइनस वन पॉइंट टू फाइव, और उसको उल्टा किया तो एफ इक्विवेलेंट की वैल्यू क्या आ गई? वो आ गई minus one upon one point two five, यानी कि वो बन गया zero minus zero point eight, zero point eight metres. तो एफ इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी आ गई? वो आ गई minus zero point eight centimetres, sorry zero eighty centimetres.
ठीक है, minus eighty centimetres, minus eighty centimetres, minus sign चीख चीख के बता रहा है कि ये एक कन्वर्जिंग, सॉरी डाइवर्जिंग लेंस है और उसकी फोकल लेंथ अस्सी सेंटीमीटर है। इन्होंने से फोकल लेंथ पूछी हुई है। अच्छा वैसे माइनस भी यूज कर रखा है, चलो ठीक है कोई बात नहीं, आंसर हो जाएगा इसका कैलकाटा। समझ में आ गया बच्चों क्वेश्चन? ठीक है। अच्छा अब ऐसे ही ये तो अभी ऐसे क्वेश्चन आते रहेंगे। कन, कन, कनकेव लेंस सबसे ज्यादा कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चंस यही हैं, दो लेंस लगा दिए, ठीक है। लेकिन हम तो रामबाण की बात कर रहे हैं भाई साहब, लेंस के साथ मिरर भी लगाओ, दो लेंस के साथ के, मतलब दो लेंस के पीछे एक मिरर लगाओ, दो, एक, एक लेंस के पीछे दो मिरर लगाओ, अजीब अजीब कॉम्बिनेशन बनाने में लोग तुले हुए लोग बात। तो हम लोग पहले ये वाली बात करते हैं, चलो ठीक है, क्वेश्चन तो आपके पास है ही सही। अब हम मैं, मैं एक ये वाला केस लेता हूं, इसको मैं हटा देता हूं, ये हमारे किसी काम का नहीं था, ठीक है। अगर मैंने यहां पे एक केस लिया, मान लीजिए, ध्यान से सुनना बच्चों, ठीक है, यहां पे एक बार ये लेता हूं कि भाई ये तो हो गया हमारा प्रिंसिपल एक्सिस, यहां पे था एक लेंस और उसके पीछे लगा था एक मिरर। मिरर मुझे जरूरी नहीं है कनकेव हो या कन्वेक्स हो, जो भी है उसकी फोकल लेंथ एफएम दे रखी है और लेंस की फोकल लेंथ एफएल दे रखी है, मुझे भी नहीं पता यह कन्वर्जिंग है या डाइवर्जिंग है, ठीक है। ऐसे केस में अगर मैं क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करता हूं तो क्या होता है, देखो भाई, अगर मैंने ये कहा कि जो, अब पहली बात तो मुझे ये बताओ कि ये इक्विवेलेंटली एक लेंस है या मिरर है, ये चीज इक्विवेलेंटली एक लेंस है या मिरर है, दिस इज अ लेंस और दिस इज अ मिरर. ये कुल मिला के क्या चीज है, ये पूरी मिला के, ये पूरी की पूरी चीज एक्चुअली मिला के एक मिरर की तरह काम कर रही है, ये बात समझ में आती है? क्योंकि लाइट जाएगी और टकरा के वापस भी तो आएगी, तो लाइट गई टकराई वापस आई, तो ये चीज कुल मिला के मिरर की तरह बिहेव कर रही है, ये एक लेंस नहीं है। अच्छा एनीवेज, हमें क्या मतलब है, हमें तो सिर्फ पावर लिखना। अब ध्यान से सुनना, यहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज आने वाली है भाई। कुल मिला के power equivalent is equal to, light गई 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 गई, एक बार लेंस में निकली तो पीएल जोड़ दिया, फिर मिरर पे टकराई तो पीएम जोड़ दिया, फिर खास बात ये फिर मर थोड़ी गई, वो लाइट जो यहां से गई गई गई, पहले लेंस पे टकराई, फिर मिरर पे टकराई, फिर लौट के वापस भी तो आई, और अगर लौट के वापस आई तो लेंस के थ्रू एक बार और गई, तो यहां पे हम लोग लेंस को दो बार लिखते हैं, तो ये आ जाएगा प्लस पी लेंस और, तो कुल मिला के बच्चों ये आ जाएगा two P L plus P M. ये जो कुल मिला के आता है वो two P L plus P M आ गया, ठीक है। आप चाहो तो मैं इसका डायरेक्ट फॉर्मूला बता सकता हूं, मैं बस वो फॉर्मूला एक बार डिराइव कर रहा हूं। इनफैक्ट सही बात तो ये है कि मैं कभी वो फॉर्मूला यूज करूंगा ही नहीं, सीधे लिखो आंसर आता है यार, ठीक है। अब देखो ये चीज क्या है, लेंस है या मिरर है?
कुल मिला के इक्विवेलेंट किसी का निकल रहा है, लेंस का या मिरर का? मिरर का, ये मिरर का निकल रहा है। और अगर ये मिरर का निकल रहा है तो मैंने यहां लिखा क्या, minus one by F equivalent, क्योंकि हम मिरर की बात कर रहे हैं, ठीक है, equal to two times P L लिखा था, तो यानी हो गया वो टू अपॉन एफ लेंस, क्योंकि, अ, पावर ऑफ लेंस होती है वन बाय एफ लेंस। और मिरर क्या हो गया, वो हो गया plus one by minus F M. इसी को अगर मैं थोड़ा और इज्जत से लिखूंगा तो वो क्या आएगा, वो आएगा one by F equivalent is equal to one by F M minus two by F L. क्या आपने ये फॉर्मूला कभी इससे पहले देखा या सुना है? एनसीईआरटी में क्लियरली दे रखा है फॉर्मूला कि ऐसे केस में यही आता है, ठीक है। और इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हो गया कि वन बाय एफ इक्विवेलेंट की वैल्यू आ गई one by F M minus two by F L. ये स्टैंडर्ड फॉर्मूले की तरह आप इसको यूज कर सकते हो। आप चाहो तो इस फॉर्मूले को घोट के रख सकते हो। मैं प्रेफर करता हूं कि यार इसी को याद रख लो, ये याद क्या रख लो, बस पावर ऐड करके, पावर ही तो ऐड करनी है सीधे सीधे। अच्छा, जितनी बार ध्यान रखना, बस यहाँ पे दो, एक बात इंपॉर्टेंट है, इनफैक्ट दो बातें इंपॉर्टेंट है। पहली, इक्विवेलेंट पावर की जब फोकल लेंथ लिखोगे तो ध्यान रखना कि वो चीज कुल मिला के लेंस है या मिरर है। लेंस है तो सीधे सीधे वन बाय एफ इक्विवेलेंट आएगा, मिरर है तो minus one by F equivalent आएगा। एक बात। दूसरी बात यहां पे ये आती है कि अगर मैं यहां पे लेंस की बात कर दी तो अगर, तो लेंस वाले के जितनी बार भी कोई रे किसी ऑप्टिकल एलिमेंट को यूज कर रही है, जाते टाइम रिफ्रैक्शन हुआ, एक बार यूज किया लेंस को, फिर रिफ्लेक्शन हुआ, एक बार यूज किया मिरर को, और फिर से रिफ्रैक्शन हुआ, तो इसलिए दो बार यूज किया टोटल लेंस को और एक बार यूज किया मिरर को, तो twice P L plus P M. समझ में आ गई? और ऐस अब एक बार ये वाली चीज समझ में अगर आ जाती है तो मेरे ख्याल से क्वेश्चन आसान, क्वेश्चन सॉल्व करना आसान हो जाता है। अगर मैं कहता हूं कि भाई साहब, भाई साहब सुनिए, मेरे पास एक लेंस ये है, एक लेंस ये है, फिर एक मिरर और है, जीवन में मेरे चैन नहीं आ रहा है, इसको बोला मैंने एफ वन, इसको बोला इसका फोकल लेंथ एफ टू दे रखी है, मान लो इसकी दे रखी है एफ एम, तो जल्दी से मुझे बताओ इसका पी इक्विवेलेंट क्या आएगा। तो बहुत तेजी से अगर मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा तो क्या निकल के आएगा, वहां आएगा P equivalent is equal to two P one plus two P two plus P of mirror. कुल मिला के ये चीज मिरर की तरह बिहेव कर रही है, one upon minus F M या F equivalent, sorry F equivalent जो आएगा उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, उसकी वैल्यू हो जाएगी two by F one plus two by F two minus one by F M. By इज्जत F one F two F M की वैल्यू डाल दो, एफ इक्विवेलेंट की वैल्यू भागती दौड़ती गिरती पड़ती आ जाएगी। भरपूर उम्मीद है मुझे इस बात की कि आप इसको जोड़ घटा तो लेंगे ही सही। समझ में आ रही है क्या बच्चों ये वाली बात? ये क्लियरली समझ में आ गया कि ये चीज जो मैंने बताई आपको, ठीक है।
ओके, अब इसके बाद क्या है, क्या होगा इसके बाद और क्या करना है अपने को? अगली जो चीज आती है, अच्छा एक बात बताओ, ये वाली एक और चीज है, कभी कभी बच्चे पूछ रहे थे, इनफैक्ट अभी मैंने थोड़ी देर पहले मैंने खुद जिक्र किया था इस बात का कि भाई ये बताओ, अगर मान लो यहाँ पे हमने सबसे पहले हमने क्या किया, हमने कहा दो लेंस, फिर हमने कहा एक लेंस एक मिरर, फिर हमने कहा दो लेंस एक मिरर। अगर मैं कहूँ एक लेंस और दो मिरर होते तो एक मिरर मान लो ऐसा, पीछे एक और मिरर ऐसा, अगर ऐसा होता तो क्या होता? अगर कोई आपसे ऐसा सवाल पूछ ले तो डांट लगाना उसकी, कहना बेवकूफ है क्या तू, ऐसा कैसे हो सकता है? अरे भैया इस लेंस से लाइट टकरा के सारी वापस पीछे चली जाएगी, उसके इस मिरर से लाइट टकरा के वापस पीछे आ जाएगी, ये मिरर क्यों रखा है टाइम पास के लिए? इसके पीछे एक मिरर, दो मिरर, तीन मिरर रख, पूरी दुकान खोल दो, क्या फर्क पड़ता है? लाइट तो सारी सिर्फ इसके आगे रहनी है, पीछे से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो बेसिकली हम सिर्फ इतना सा पार्ट सॉल्व कर लेंगे, इसको भूल जाएंगे। वैसे ऐसी कोई बात आपसे कोई पूछेगा नहीं। और ये वाला पार्ट कैसे सॉल्व होएगा? ये वाला पार्ट सॉल्व होगा इसकी हेल्प से, one by F equivalent is equal to one by F N minus two by F L, या फिर सीधे सीधे पावर्स को हम लोग ऐड कर देंगे। समझ में आ गई क्या बच्चों? चलिए ठीक है, क्लियर है, बिल्कुल परफेक्टली क्लियर, कोई हैरानी परेशानी? चलिए बिल्कुल सही बात है समीक्षा जी, दूसरे वाले मिरर पे रेस जाएंगी ही नहीं। ठीक है, चलो एक काम करते हैं, सॉल्व करते हैं क्वेश्चंस। एक और सॉल्व, ये, ये एक और सवाल है आपके लिए, और मैं इसके लिए आपको टाइमर दे रहा हूं बच्चों, ठीक है। आ, एक मिनट, ठीक है, एक मिनट में कर लोगे इसको तुम? इस क्वेश्चन को एक मिनट में कर लोगे क्या? Convex lens focal length 80 centimetre, concave lens focal length 50 centimetre, combine together what will the resultant power? हाँ कर लोगे, चलो। And your time starts now. जल्दी से बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करो, अटेम्प्ट करो, ट्राई करो फटाफट से। तब तक मैं दो चार बच्चों से बातें कर लूं। हेलो रिया, अच्छा रिया, दो दो रिया हैं, रिया बुंडेला एंड रिया कुमारी, साइलेंट किलर। कैसे बच्चों आप लोग? Unacademy स्टूडेंट, अरे वाह, सब लोग मेरे ख्याल से Unacademy के स्टूडेंट ही यहाँ पर। चलिए शाबाश बच्चों, जल्दी से करो इसको, 30 सेकंड बचे हैं, निपटा लो फटाफट। देखते देखते सबसे पहले आंसर किसका आता है यहाँ पर। मेरा पूरा दिमाग, पूरा ध्यान मेरा चैट के ऊपर ही है। हाँ जी, waiting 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 waiting. Vibrant academy come on academy, Unacademy पे तो आ गए हैं, नीट यूजी का पता नहीं है मुझे, अभी पूछ के बता दूंगा। पिंटू बता रहे आंसर सी है, भरत ने भी 3 बताया। अरे घंटा बज गया, घंटा बज गया जी, घंटा बज गया, टाइम खत्म हो गया भाई साहब। हाँ भाई आंसर क्या आ रहा है? C D D D C D C D. तो मतलब काफी सारे लोग हैं जो यहाँ पर सी और डी के पीछे पड़े हैं। सही आंसर क्या है ये सवाल है। तो सवाल का जो सही आंसर है, हाँ देखते हैं। तो convex lens of a focal length 80 centimetres, power जो होगी वो हो जाएगी P one plus P two, ठीक है, ये पी इक्विवेलेंट हो गई। पावर ही पूछी ना लास्ट में उन्होंने, पावर ही पूछी है। तो पी इक्विवेलेंट की वैल्यू हो गई पी वन, पी वन क्या हो गया, कन्वेक्स लेंस है, कन्वेक्स है मतलब ये प्लस पॉइंट एट, तो one upon zero point eight plus one upon, दूसरा क्या है, दूसरा है कनकेव लेंस, इसका मतलब उसकी फोकल लेंथ नेगेटिव आएगी माइनस पॉइंट फाइव, ठीक है क्या, माइनस पॉइंट फाइव आ गया। और अगर ये आ गया माइनस पॉइंट फाइव तो बस अब इसको सॉल्व कर लो यार, इसको सॉल्व तो मेरे ख्याल से तुम कर ही लोगे, कर लोगे क्या, माइनस पॉइंट फाइव, तो ये कितना आ गया, ये आ गया ten by eight minus two, ठीक है, तो ये आ गया, अ, ten minus sixteen by eight, और इसका मतलब ये हो गया, ये हो गया minus six by eight, minus three by four, minus point seven five, ठीक है, तो माइनस पॉइंट सेवन फाइव डायप्टर्स, यानी आंसर आ जाएगा दिल्ली। कैलकाटा बताने वाले कुछ छोटी सी गड़बड़ कर गए, वो यहाँ पर उसको, अ, बस माइनस साइन भूल गए, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा दिल्ली। समझ में आ गया बच्चों सबको? ठीक है, चलो आगे बढ़े भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये वाला। A lens of power 2 diopters is placed on, in contact with a lens of power minus 1 diopter. ठीक है, तो एक लेंस है वो it is placed in contact with another lens जिसकी पावर माइनस वन है, इसकी पावर, uh, प्लस टू है, एक ही, इसकी पावर जो है वो प्लस टू डायप्टर्स है, इसकी पावर माइनस वन डायप्टर्स है। ठीक है, uh, this will behave as, कुल मिला के किस तरीके, किस तरीके से बिहेव करेगा ये सवाल है। एक मिनट का आपके लिए टाइम है। ठीक है, मेरे ख्याल से तो आप में से कई लोगों ने ऑलरेडी इसको अटेम्प्ट कर लिया होगा, क्योंकि इतनी देर से तो मैं सवाल ही समझा रहा हूँ। ठीक है, जल्दी से बता दो इसका आंसर क्या आ रहा है, बहुत ही तेजी से बताना बच्चों, निकलो बाहर। हाँ, 50 सेकंड बचे हैं, 50 seconds remaining, as soon as possible, जल्दी से बताइए। Power equivalent is equal to power 1 plus power 2, power 1 is plus 2, power 1 is minus 1, कुल मिला के प्लस 1, वो हो गया 1 upon F equivalent. F equivalent की वैल्यू आ गई 1 मीटर। ओ तेरी, काफी जल्दी बता दिया मैंने इसको, वैसे इतने के तो, इतने टाइम की तो जरूरत ही नहीं पड़ी। ठीक है, तो यानी कि क्या आ जाएगा, पावर 1 आ जाएगा, प्लस 1 आ रहा है भाई। प्लस 1 आने का मतलब क्या हुआ, ये मेरे ख्याल से टाइमर तो हटा ही देते हैं अपन, ये तो 30 सेकंड्स में सॉल्व हो गया क्वेश्चन। ठीक है, अब मेरे ख्याल से अब और बहुत सारे बच्चों से भी सॉल्व हो गया है। क्या बात है, लाइन से सारे, मतलब बहुत खुशी होती है बच्चों में, मतलब सीरियसली बहुत अच्छा लगता है जब मैं देखता हूँ कि हमारे जो बच्चे हैं घंटे को संभाल लें, हे घंटेश्वर शांत हो जाएं आप। हाँ, तो बहुत अच्छा लगता है जब देखता हूँ कि मतलब जो बच्चे हैं वो लाइन से सही आंसर दे रहे हैं, पूरा चैट बॉक्स सही आंसर से भरा हुआ है। अब फोकल लेंथ अगर प्लस वन आ रही है, प्लस का मतलब कन्वर्जिंग लेंस बन रहा है, फोकल लेंथ है वन मीटर या हंड्रेड सेंटीमीटर, तो आंसर आ जाएगा convergent lens of focal length hundred centimetre. समझ में आ गया बच्चों सबको? चलो अगला है fifth question, convex lens of focal length forty centimetre, convex forty, contact with concave twenty five, power of the combination is. कुल मिला के कॉम्बिनेशन की पावर पूछी है, एक मिनट तो वैसे ज्यादा ही होगा समय देने के लिए, लेकिन फिर भी चलो दे देता हूं, जल्दी से शुरू हो जाओ, बहुत ही मतलब बहुत ज्यादा तेजी दिखाते हुए फटाफट आंसर दो बच्चों इसका। अच्छा, आप जो आंसर दे रहे हैं कृपया क्वेश्चन नंबर के साथ दें, ठीक है। A F M C, C P M T, R P M T में पूछा गया क्वेश्चन है पहले ये, जब ए एफ एम सी का पेपर अलग से होता रहा था उस टाइम पे। हाँ, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, ये आसान सवाल है, ऑलरेडी आए, आए हुए क्वेश्चन है बेटा, ये मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन हैं ये जो मैं यहाँ पे लेकर आया हूं आपके लिए। बताओ भाई बताओ, अठारह सेकेंड, फिफ्थ का आंसर क्या आ रहा है? Again P equivalent is equal to P one plus P two, ठीक है। अरे वाह वाह, आंसर आने शुरू हो गए, बिल्कुल। प्लस वन पॉइंट फाइव या माइनस वन पॉइंट फाइव। पब्लिक का आंसर आ रहा है आगरा। हे घंटेश्वर चुप हो जाओ तुम। पी इक्विवेलेंट की वैल्यू हो गई P one plus P two, एक पावर हो जाएगी one upon plus zero point four और दूसरी पावर हो जाएगी one upon minus zero point two five, ठीक है। ये हो गया पी इक्विवेलेंट। तो पी इक्विवेलेंट निकालना है, वो हो जाएगा पॉइंट फोर ऊपर जाएगा, ten by four minus four, तो ये आ गया, अ, ten minus sixteen by four, वो आ गया माइनस सिक्स बाय फोर, वो आ गया माइनस थ्री बाई टू, यानी कि माइनस वन पॉइंट फाइव, यानी कि जो पावर आ जाएगी कुल मिला के वो आ जाएगी minus one point five dioptres. Answer हो जाएगा आगरा, फिफ्थ का आंसर आगरा। बहुत बढ़िया, आगे बढ़े। A for aiims, minus, minus के साथ आएगा, इसका मतलब ये कनकेव की तरह बिहेव कर रहा है या कन्वेक्स की तरह बिहेव कर रहा है बच्चों? हाँ भाई प्रवीण बताओ, Praveen and Unacademy student and, uh, Lalita, RB boy, Ankita, Riya, बहुत बढ़िया बच्चों, शाबाश, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भाई साहब दो लेंस लगा दिए, ये तो ओरल सवाल है, इसके लिए तो मैं टाइमर दूंगा नहीं, आंसर देना शुरू करो जल्दी से। वो ये कह रहे हैं कि कभी ये लेंस लिया, उसको बीच में से काट के एक उल्टा कर दिया, फिर इसके बाद दोनों को उल्टा कर दिया। अब पूछ, अब वो पूछ ये रहे हैं कि कुल मिला के जो फोकल लेंथ होंगी उनके रेशियोज क्या-क्या होंगे। बहुत तेजी से बताना फटाफट इसका आंसर बच्चों।
जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, बताओ बताओ बताओ, शाबाश। और भवानी जी बताओ, क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर देना है आपको। सिक्स का आंसर बताइए, कुल मिला के क्या बनेगा? कंकेव, सॉरी, कुल मिला के जो फोकल लेंथ आएगी उनका रेशियो क्या आएगा? तो सीधी सी बात यहाँ पर ये आ जाती है बच्चों कि हाँ भाई इसका आंसर क्या आ जाएगा, सिक्स्थ का आंसर। सिक्स्थ में सीधी सी बात है, अगर जैसे, जैसे मान लो इसकी फोकल लेंथ एफ वन है और इसकी फोकल लेंथ एफ टू है, काटने मतलब आधे आधे की, तो आपको ये बात पता है कि कोई भी लेंस को अगर मैं उल्टा भी कर देता हूँ, अगर मान लो यहाँ पे एक लेंस है और इस लेंस को, काफी गंदा हो रहा है ये, <laughs> अगर इस लेंस को मैं उल्टा भी कर देता हूँ तो चाहे ऐसे रखो या ऐसे रखो, ठीक है, फोकल लेंथ सेम रहती है, ठीक है, focal length does not matter, कभी ऐसे पकड़ लो या ऐसे पकड़ लो, फोकल लेंथ इसकी सेम रहती है। और अगर फोकल लेंथ इसकी सेम ही रहती है तो अगर इसको पलट भी दूँगा तो क्या फर्क पड़ेगा, कुछ नहीं। और इसका मतलब बेसिकली फॉर्मूला तो यही है ना, P equivalent is equal to P one plus P two, और वो हो जाएगा one by F one plus one by F two. पलट भी दिया तो भी एफ वन सेम है, पलट दिया तो भी एफ टू सेम है, नहीं पलटा तो भी एफ वन है, वही वैल्यूज वही आने वाली हैं। और इसका मतलब एफ इक्विवेलेंट की वैल्यू वही आती रहेगी हर बार, और इसका मतलब जो रेशियोज आएँगे वो आएँगे one is to one is to one. समझ में आ गया क्या बच्चों सबको? बढ़िया से समझ में आ रहा है, क्लियरली समझ में आ रहा है? चलो तो फर्स्ट सिक्स का आंसर हो जाएगा Bombay. Seventh question, seventh question है, concave lens of focal length 20 centimetre placed in contact with a plane mirror acts as a plane mirror आ गया भाई साहब। तो अब हम, अब हाँ, वो समय आ गया है कि जब हम यहाँ पर मिरर वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। अभी तक हम लेंस से, लेंस वालों से काम चला रहे थे। तो एक कंकेव लेंस है, कौन सा है? कन-, हाँ, कंकेव लेंस है, ठीक है भाई। अगर एक कंकेव लेंस है इस तरीके का और उसके पीछे लगा दिया एक प्लेन मिरर, तो फॉर्मूला क्या था, या तो पावर से देख लो, ठीक है। अच्छा, प्ले-, अच्छा हाँ, एक बात तो मैं पूछनी भूल गया पहले, एक, एक और क्वेश्चन, प्लेन मिरर की पावर क्या होती है? प्लेन मिरर की पावर क्या होती है? ऑप्शन ए पॉजिटिव होती है, बी नेगेटिव होती है, आ, सी जीरो होती है, या डी नॉट डिफाइंड होती है, डिफाइंड ही नहीं है। प्लेन मिरर की पावर क्या होती है? प्लस जीरो, माइनस जीरो या नॉट डिफाइंड, जल्दी से बताओ। इसके लिए तो टाइम नहीं दूँगा मैं, अ, 20 सेकंड, वो भी थोड़ा सब समझ लो तुम सवाल को इसलिए। तो इसका आंसर क्या आएगा? प्लेन मिरर की जो पावर होती है वो क्या आती है? प्लेन मिरर की पावर होती है जीरो, क्योंकि प्लेन मिरर के केस में क्या होता है, पैरेलल बीम आएगी तो पैरेलल ही जाएगी, बताया भी था आज ही ये वाली बात। तो ये ना कन्वर्ज करता है ना डाइवर्ज करता है। कन्वर्ज करता तो पावर पॉजिटिव कहलाती, डाइवर्ज करता तो पावर नेगेटिव कहलाती, पैरेलल जा रहा है तो पावर जीरो कहलाएगी, ठीक है। अगर ये पावर जीरो है, अब इस सवाल को सॉल्व करते हैं। <clears throat> भाई यहाँ से ऐसा है, पी इक्विवेलेंट की बात करते हैं हम। P equivalent is equal to twice of power of lens ठीक है, प्लस पावर ऑफ मिरर। कुल मिला के ये वस्तु, कुल मिला के ये वस्तु एक मिरर है, और अगर कुल मिला के ये वस्तु एक मिरर है तो one upon minus F mirror या एफ इक्वलेंट, <clears throat> यहां पे आ गया equivalent is equal to two by F lens plus one by minus F mirror. पर एफ मिरर तो खुद ही इनफाइनाइट, एफ मिरर तो खुद ही जीरो हो गया, और अगर ये हो गया जीरो, इस बात का मतलब क्या हुआ, सॉरी अब पावर जीरो हो गई, एफ मिरर तो इनफाइनाइट हो गया, तो ये जो चीज है ये तो जीरो आ गई, ठीक है। एफ लेंस क्या दे रखा है, concave lens of focal length twenty centimetres, तो ये एफ एल की वैल्यू आ जाएगी, खुद आ जाएगी माइनस ट्वेंटी, यानी कि मैं यहां पे ये कह सकता हूं कि माइनस एफ इक्विवेलेंट की value F L by two आ रही है, और एफ एल खुद क्या है, वो खुद है माइनस ट्वेंटी अपॉन टू, तो ये क्या आ गया, एफ इक्विवेलेंट की वैल्यू क्या आ गई, वो आ गई टेन सेंटीमीटर। ये वाली बात समझ में आ रही है क्या, ठीक है। और इसका मतलब एफ इक्विवेलेंट की वैल्यू आ जाएगी दस सेंटीमीटर, और आंसर आ जाएगा हमारा, क्या आएगा इसका आंसर, कनकेव आएगा या कन्वेक्स आएगा? फोकल लेंथ दस सेंटीमीटर आ रही है प्लस, और ये मिरर की बात कर रहा है, तो कनकेव आएगा या कन्वेक्स आएगा? फोकल लेंथ पॉजिटिव कौन से मिरर के लिए होती है, कनकेव के लिए या कन्वेक्स के लिए? कन्वेक्स के लिए होती है। तो this will behave as a convex mirror of focal length ten centimetres. Answer आ जाएगा आगरा। समझ में आ गया सेवेंथ का आंसर, बिल्कुल सही बात है भवानी, आंसर इज आगरा, बिल्कुल सही बात है परी। और सही आंसर देने वाले कौन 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 है, और कोई है क्या? हाँ काजल है, काजल ने सही आंसर दिया है, रॉकी ने दिया है, और आ, सुश्रुता ने दिया है। बहुत बढ़िया, कन्वेक्स हो जाएगा ये। समझ में आ गई बेटा सबको ये वाली बात? अच्छा एक और सवाल कर लो, plano convex lens is silvered. अब ये सिल्वरिंग का नया फंडा है, ठीक है। सिल्वरिंग का क्या फंडा है, सिल्वरिंग का क्या कंसेप्ट है, what do they mean by silvering of lenses? देखो सिल्वरिंग ऑफ लेंसेज के केस में क्या होता है बच्चों कि बेसिकली कुछ नहीं है, आल, आलस है, कुछ नहीं है, आलस है। सिल्वरिंग ऑफ लेंस का मतलब ये होता है कि देखो क्या किया हमने, एक ऐसे लेंस था, ऐसे नहीं, एक जनरल बात करते हैं कि भाई मान लो कि एक है ना हमारे पास एक लेंस था और हमने उसके पीछे एक और मिरर रख दिया, ठीक है। वैसे हो सकता है जरूरी नहीं है कि कर्व्ड मिरर ऐसा ही हो, हो सकता है ये कर्व्ड मिरर ऐसे रखा हो या जैसे पिछले क्वेश्चन में प्लेन मिरर रख दिया था वैसे रखा हो, कोई भी मिरर हो सकता है। अगर मान लो कि इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर और इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर मैच कर जाए, जैसा कि मैंने आपको पहले कई बार बताया हुआ बच्चों, हवा की लेयर बीच में घुसेड़ने से कोई फर्क नहीं पड़ता, हवा की लेयर बीच में घुसेड़ने से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो हटाने से भी नहीं फर्क पड़ेगा। अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर बराबर होते तो जब मैं इसको और पास लाता तो यही चीज ऐसी हो जाती कि this would have been actually equivalent to कि यार एक अलग से लेंस लाओ, फिर अलग से मिरर लाओ, फिर दोनों को चिपकाओ, रेडियस ऑफ कर्वेचर सेम है, तो फिर वही किसी मेरे जैसे महान आलसी ने क्या किया होगा कि यार एक काम करते हैं, इसी को पीछे से पोत देते हैं, ठीक है, इसी को पीछे से इसके ऊपर सिल्वर पेंट कर देते हैं। इससे इस प्रोसेस को सिल्वरिंग ऑफ लेंसेज के नाम से जाना जाता है। जब भी आपसे कहा जाएगा कि एक तरफ से सिल्वर कर दिया तो आप क्या कहोगे? जैसे आपसे कहा गया एक तरफ से सिल्वर कर दिया है तो आप ये कहोगे कि this is actually equivalent to this thing, कि एक लेंस और उसी कर्वेचर का एक मिरर अलग से रखा है। ठीक है, समझ में आ गई क्या ये वाली बात? अच्छा, अब क्या हुआ? अब यह है कि a plane convex, plano convex lens is silvered at plane surface. तो प्लेनो कन्वेक्स लेंस था ऐसा, उसको सिल्वर कर दिया प्लेन वाली साइड से, ठीक है। वैसे इसकी फोकल लेंथ 20 सेंटीमीटर थी, ठीक है। नाउ एफ विल बी, नई वाली फोकल लेंथ क्या होगी, ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ऐसे ही एक और ये वाला सवाल, ठीक है, यहां पर भी ये पॉलिश वाला प्लेन सरफेस पॉलिश कर दिया गया इसके अंदर भी। ये जो क्वेश्चन है ये मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं, ठीक है। और आई होप कि आप ये वाले क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। वैसे इसमें आंसर्स दे रखे हैं साथ में, तो ये आंसर्स हैं, लेकिन आई होप कि आप ये वाले आंसर्स प्रूव कर लेंगे। 8 एंड 9, 7 तक तो मैंने खरीदी है, ठीक है बच्चों। चलो तो अब एक काम करते हैं, छोटा सा क्विज कर लेते हैं, और वो क्विज होगा Geometrical Optics के ऊपर। इनफैक्ट या एक काम करते हैं, Geometrical Optics अभी अपन ने पूरा तो खत्म किया नहीं है, मिरर्स एंड लेंसेज कर लिए हैं, अभी जो कुल मिला के बचा हुआ है वो प्रिज्म बचा हुआ है और अब्रेशन बचे हुए हैं, मतलब डिफेक्ट्स ऑफ इमेजेस, और एक जो चीज़ बची है वो है ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स। तो ये तीन चीज़ें बची हुई हैं, ये हम बहुत जल्दी पूरी कर लेंगे। ऑलमोस्ट पूरा का पूरा चैप्टर हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं बच्चों, ठीक है। तो एक काम करते हैं, फिर फटाफट से एक काम करते हैं, Geometrical Optics का ही क्विज कर लेते हैं, लेंसेज एंड मिरर्स का। और आ जाओ फिर फटाफट इसके अंदर <clears throat> क्विज मैं यहाँ पे स्टार्ट कर रहा हूँ आपके लिए। और क्विज का एक minute, it will be like ten questions, sorry twenty questions and forty seconds each. देखते हैं कितना दम है आप में, देखते हैं कितना आपको अभी तक का चैप्टर समझ में आया है, और जहां से भी आपने पढ़ा है, यहाँ मुझसे पढ़ा हो या कैसे भी पढ़ा हो, मुद्दे की बात यह है, कोई फर्क नहीं पड़ता कहाँ से पढ़ा है, मुद्दे की बात यह है कि क्या आप NEET फोड़ेंगे, ठीक है। और उसके लिए आपको चाहिए प्रैक्टिस, बहुत सारी प्रैक्टिस, ठीक है। तो और वो भी एग्जाम जब फिक्स होता है ना, मतलब जब टाइम ड्यूरेशन फिक्स होता है, तो फिक्स टाइम ड्यूरेशन के अंदर प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है बच्चों, ठीक है। प्रणाम देव हर्ष, कैसे हैं आप? Geometrical Optics 20 questions 40 seconds each, ठीक है। और आपका जो क्विज है उसका मैं कोड आपको बता देता हूं। क्विज का जो कोड है वो है 525609। क्विज का कोड है 525609।
जल्दी से इस क्विज को ज्वाइन कर लो बच्चों। 525609 is the quiz code, ठीक है। Geometrical Optics के ऊपर क्विज है ये। एज सुन एज पॉसिबल इसको ज्वाइन करें। ज्वाइन करने का तरीका क्या है? ज्वाइन करने का तरीका बिल्कुल सिंपल सा है, वो ये है कि प्ले स्टोर पे जाओ, वहाँ से Unacademy की ऐप इंस्टॉल करो और वहाँ से जाने के बाद वहाँ पे जाओ प्लस पे, चाहे सब्सक्रिप्शन ले रखा हो या नहीं ले रखा हो कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर वहाँ से जाओ नीचे यहाँ पे टेस्ट वाले बटन पे, ऊपर, ऊपर गेट सब्सक्रिप्शन पे मत जाना, टेस्ट पे जाओ। टेस्ट पे जाने के बाद ज्वाइन क्विज पे जाओ। ज्वाइन क्विज पे जाने के बाद वो आपसे कोड पूछेगा। कोड है 525609, 525609, that is a quiz code for today. जल्दी से ज्वाइन कर लो बच्चों इसको, 525609, that is the quiz code for today. जल्दी से इसको ज्वाइन करो और ताकि हम लोग क्विज स्टार्ट कर सकें। 20 क्वेश्चंस 40 सेकंड्स ईच, ठीक है, 20 क्वेश्चंस 40 सेकंड्स ईच। जल्दी से इस क्विज को ज्वाइन कर लो बच्चों, फटाफट फटाफट आ जाओ, फटाफट ज्वाइन करते हैं। जैसे ही आप ज्वाइन करोगे मैं इसको स्टार्ट कर दूँगा, ठीक है। एक काम करते हैं, अपने टाइमर चला देते हैं, थोड़ा सा छोटा सा 2 मिनट का टाइमर चला देते हैं, ठीक है। 2 मिनट का काउंटर चला देते हैं। अ, ये ज-, 2 मिनट में जितने लोगों ने ज्वाइन कर लिया ठीक है, बाकी फिर इसको फिर स्टार्ट कर देंगे हम लोग, ठीक है। चलो चलो शुरू से आ जाओ, फटाफट आ जाओ बच्चों, 2 मिनट आपके पास। क्विज का कोड है 525609। I will be starting it at the end of 2 minutes. तब तक आप चाहो, जो लोग अभी तक, अ, मतलब अगर ज्वाइन कर चुके हैं तो वो तब तक फॉर्मूले रिवाइज कर लो, ठीक है। क्विज कोड इज 525609। आ जाओ फटाफट, आ जाओ फटाफट, आ जाओ। जितने ज्यादा क्विजेज आप ज्वाइन करते हैं, जितने ज्यादा टेस्ट आप देते हैं, उतना आपकी बच्चों प्रैक्टिस बढ़ती जाती है, एग्जाम टेम्परामेंट इंप्रूव होता है। तो the more your temperament, exam temperament, uh, uh, मतलब इंप्रूव्स, आपका उतनी ही नॉलेज में वहाँ पे पॉसिबिलिटी ज़्यादा बढ़, बढ़ जाती है, अ, अपनी, अ, जो कैपेबिलिटीज है वो दिखा पाने की, ठीक है। तो जल्दी से आ जाइए, ठीक है। मोस्ट वेलकम ऐश्वर्या। चलिए समय हो गया, अरे 1 मिनट बचा है बस, लास्ट 1 मिनट, 1 मिनट के एंड पे इसको चला देंगे। जितने भी बच्चे होंगे उसको ज्वाइन कर, वो, वहाँ से हम लोग इसको स्टार्ट कर देंगे बच्चों। अच्छा हाँ, एक बात और है, towards the end of the session छोटा सा एक, अ, मोटिवेशनल, अ, चीज़ और है, वो मैं चलो अभी बोल देता हूँ। तो देखो सीधी सी बात ये है बच्चों कि, अ, हमें अक्सर ये लगता है कि मतलब हम पढ़ने के लिए पैदा हुए थे क्या, <laughs> ठीक है। एक है ना, एक जोश जो है वो, वो दिखता नहीं है कई बार बच्चों के अंदर कि यार क्यों पढ़ रहे हैं यार, क्यों कर रहे हैं हम ये सब चीज़ें। तो देखो सीधी सी बात ये होती है कि जब हम कोई चीज़ करना शुरू करते हैं तो, अ, जैसे डोपामिन रिलीज है, ठीक है, जैसे आप, आ, जैसे इंसान आप वीडियो गेम्स खेलते हो, तो वीडियो गेम्स खेलते हो तो क्या होता है कि जा-, जैसे आपने कुछ किया आपको इंस्टेंट वहाँ पर एक फीडबैक मिलता है, एक इंस्टेंटली आपको एक चीज़ मिलती है, उस-, उसका एक रिवॉर्ड मिलता है, ठीक है। तो आपको करने में मजा आता है कि यस मैं इसलिए कर रहा हूँ। वीडियो गेम खेलने में मजा आता है, पबजी खेलने में मजा आता है, पढ़ाई करने में मजा नहीं आता। क्यों नहीं आता? पढ़ाई करने में मजा इसलिए नहीं आता क्योंकि उसका जो रिवॉर्ड है वो इंस्टेंट नहीं है। वो, वो हो सकता है 1 महीने बाद मिले, वो हो सकता है 2 महीने बाद मिले।
घंटेश्वर। हाँ, वो हो सकता है एक मिनट बाद, एक महीने बाद मिले, दो महीने बाद मिले, दस दिन बाद मिले, वो हो सकता है कई साल बाद मिले, जैसे कि आपका केस है भाई, आप, आप डॉक्टर्स बनने वाले हो, हिंदुस्तान के मतलब, अ, बहुत ही नामी गिरामी डॉक्टर्स, आज से, आज से पंद्रह साल बाद जो बहुत बड़े बड़े डॉक्टर्स होंगे उनमें आपका नाम शुमार होगा, ठीक है। तो वो जो चीज़ है वो या अभी से पंद्रह साल देख पाना बहुत बड़ी बात है। हम पंद्रह दिन नहीं देख पाते हैं, छोड़ो पंद्रह घंटे नहीं समझ में आते, ठीक है, ठीक है। अब ये मत करा सर पंद्रह मिनट भी नहीं आते हमारे तो, ठीक है, लेकिन पंद्रह साल बाद जो आपको फायदे मिलने वाले हैं, लाइफ सेट हो जाएगी, इज्जत होगी, पैसा जो चाहिए आपको सब कुछ होगा। जो भी चीज़ आप सोचते हो, एक्सपेक्ट करते हो, उम्मीद रखते हो कि जिंदगी से यहाँ ये चीज़ें मुझे लाइफ में चाहिए सक्सेसफुल होने के लिए, जो भी आपकी डेफिनेशन है वो आप उस, उस चीज़ पे आप पहुँच पाओगे। पर दिक्कत ये उसके लिए पढ़ना आज पड़ेगा, मेहनत आज करनी पड़ेगी, काम आज करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए वो जोश ही नहीं जागता कि दिख ही नहीं रहा यार इतनी दूर की तो। एंड दैट्स द रीजन जो, अ, जिसकी वजह से, अ, कई बार कई सारे बच्चे मोटिवेशन में लैग कर जाते हैं, उनका, उनकी जो आत्मा होती है मरी रहती है, अरे यार क्यों पढ़ना, क्यों पढ़ना पड़ रहा है। तो all what I want to say is बच्चों, बस इस बात का ध्यान, अपने लक्ष्य का ध्यान रखो, फोकस रखो अपने लक्ष्य के ऊपर, बनना क्या है, ठीक है। अगर आपकी फैमिली में डॉक्टर्स हैं, that's a that's a very good thing, मतलब आप एटलीस्ट आप ये बात जानते हो कि भाई फैमिली में के मतलब मम्मी पापा क्या करते हैं, या जो भी, जो भी आपके फैमिली डॉक्टर्स हैं वो क्या-क्या चीज़ें करते हैं, या वो उनके साथ क्या-क्या होता है। लेकिन अगर आप, अगर आप उस फील्ड से थोड़ा दूर हैं तो मिलो यार डॉक्टर, मतलब ये बात समझो, वैसे भी कोरोना जो अभी जो, जो पैंडामिक चल रहा है उसके चलते तो ऑब्वियसली डॉक्टर्स की वैसे भी जो अहमियत है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो what I want to say is यार बस, अ, ये याद रखो कि जिस किस चीज़ के लिए हम फाइट कर रहे हैं, किस चीज़ के लिए हमने पढ़ना शुरू किया है, किस चीज़ के लिए हमने मेहनत करनी शुरू करी है, बीच मत रोकना, बीच मत छोड़ना, खत्म करना उसको कायदे से, ठीक है। And with that we start with the quiz. Quiz start कर दूं मैं, थोड़ा सा भावनाओं में बह गया था, ठीक है बच्चों। तो ये क्विज तो, अ, आप इसको अटेंड करते रहो। और चो-, कुछ छोटी सी बातें हैं जो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। स्पे-, हाँ, एक छोटा सा अनाउंसमेंट है। आज शाम को छह से सात, six to seven, I am going to conduct a quiz on complete electrostatics, not quiz actually, complete electrostatics के ऊपर मैं एक यहाँ पे ये, अ, स्पेशल क्लास के ऊपर एक, अ, पोल्स एंड लीडर बोर्ड्स का एक बढ़िया सा एक छोटा सा कंपटीशन होगा, ठीक है, कंप्लीट इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के ऊपर। तो अगर आपको लगता है कि आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स अच्छे से आता है तो आपको शाम को छह से सात के बीच में सिक्स टू सेवन का टाइम मिलेगा, उस टाइम में आपको वो, वो क्विज वहां पे अटेंड करने आना है।
और अगर आप वहाँ आते हो तो आ, मतलब जो उसमें जो फर्स्ट सेकंड थर्ड होंगे उनके कुछ छोटे छोटे प्राइजेस हैं, मतलब आ, ऐसे just for a little bit of motivation, ठीक है, वो जो मैंने अपनी तरफ से रखे हैं वो, तो आप आओ उसके अंदर, ठीक है। और मतलब प्राइजेस ऐसे कोई वैसे कुछ नहीं कर रहे हो सर, मतलब कुछ मॉनेटरी प्राइजेस मिल रहा है ऐसा नहीं, just a token of appreciation कि हाँ भाई ठीक है आपने पढ़ा, it's more than being some monetary value, it's it's more about winning कि यस I won, ठीक है, इतने सारे बच्चों में। तो इसलिए आप आइए इसके अंदर, और इलेक्ट्रोस्टैट्स के ऊपर है, इसका जो लिंक है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जाइए tiny U R L dot com slash Anu sir special पे, वहाँ पे आज शाम को छः से सात के लिए आपको वहाँ पर एक लिंक मिल जाएगा, लिंक पे क्लिक कर लेना, क्लास में आप घुस जाएंगे, ठीक है। बाकी भी जो मैं ऑलरेडी वहाँ पे स्पेशल क्लासेस ले चुका हूँ वो सारी की सारी यहाँ पे लिखी हुई हैं बढ़िया से, ठीक है। जैसे आप कोई भी उठाओ, अगर आपको जैसे मान लो कि आपका आज मन कर गया कि मैं तो आ, phasor diagram पढ़ना है, ठीक है, तो आपको आपको कुछ नहीं करना है, आप वहां से आप इस, इस ये वाला लिंक डालो, ठीक है, वहां पे आपको नीचे कहीं एस एच एम मिलेगा, उसमें phasor diagram मिलेगा, बस वो phasor diagram वो ये खुद एक एक्टिवेटेड लिंक है, बस क्लिक करो और वो phasor diagram स्टार्ट हो जाएगा। पूरा पढ़ा रखा है पूरा, मतलब eleventh twelfth NEET even JEE mains के हिसाब से जितना रिक्वायर्ड है, मेंस के हिसाब से, एडवांस नहीं, मेंस के हिसाब से जितना रिक्वायर्ड है वो जेईई मेंस और नीट का, का स्टैंडर्ड ऑलमोस्ट सेम है, तो आ, उस हिसाब से जितना पढ़ा, जितना रिक्वायर्ड हो सकता है सब कुछ पढ़ा रखा है। इन क्लासेस की खास बात दो ही है, एक तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, फ्री में, फ्री में होएगा ये, ठीक है, और दूसरी बात ये है कि ये सारा कंप्लीट स्टडीज है इसके अंदर, जो चैप्टर पढ़ाया पूरा पढ़ाया, और काफी सारे पढ़ा रखे हैं, जिन सारे तो यहाँ पे आ भी नहीं पाए, ठीक है बच्चों, तो ये आप करें। और इसके बाद दूसरी बात ये, ये है कि आप यूट्यूब पे जो हमारे जो शेड्यूल है वो इस तरीके से रहता है। Unacademy का सब्सक्रिप्शन क्यों लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे लाइव क्लासेस होती हैं, बहुत सारे एजुकेटर्स हैं, लीडर बोर्ड्स लीडर बोर्ड्स होते हैं, एनालिसिस होता है आपकी परफॉर्मेंस का, और यहाँ पे डाउट क्लियरिंग सेशंस होते हैं ताकि कोई भी डाउट आए फोटो खींची यहाँ पे डाल दी। हर चौथा सेशन कंपलसरीली डाउट सेशन होता है जहाँ पे टीचर बैठे रहते हैं, वो आपको पूरा का पूरा इसको क्वेश्चन को सॉल्व करके पूरा समझाते हैं कि भाई क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है। आ, जो कोर्सेज हमारे हैं वो तो चल ही रहे हैं, संकल्प कोर्स के नाम से कोर्स है, और बाकी जो, जो बैच कोर्सेज हैं वो तो हमारे चल ही रहे हैं। आ, इसके अंदर आ, मैं डेली एक घंटा इलेवेंथ और एक घंटा ट्वेल्थ पढ़ाता हूँ, और इसके अंदर मैं उनको ये समझाता हूँ कि कैसे हम लोग एक घंटे के अंदर, मतलब कैसे हमारा जो सिलेबस है वो दिसंबर तक हम लोग कवर, कवर करने वाले हैं, और उसके बाद जनवरी से लेके मई तक या जब तक भी NEET 2021 नहीं होता है तब तक चलेगा जोरदार रिवीजन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। और अगली चीज़ ये है कि अगर आपको हमारा हिस्सा बनना है तो आप Unacademy की लर्निंग ऐप इंस्टॉल कीजिए। वो इंस्टॉल करने के बाद आप लेंगे, आप जाएंगे नीट पे, वहां से जाएंगे प्लस पे, कहाँ गया प्लस, हाँ, वहां से जाएंगे प्लस पे, वहां से जाएंगे गेट सब्सक्रिप्शन पे, और उसके बाद आप जाएंगे एक साल या दो साल का सब्सक्रिप्शन ले लेंगे जल्दी से जाके। छः महीने का ले सकते हो अगर खतरों के खिलाड़ी हो, क्योंकि NEET 2021 अगर पीछे हो गया तो लास्ट में कोई सब, वो कुछ बचेगा नहीं, तो फिर उस केस में फिर आपको तीन महीने का सब्सक्रिप्शन अलग से लेना पड़ेगा। क्या, या फिर आप सीधे सीधे यहाँ पे आ, एक साल का सब्सक्रिप्शन ले लो। नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ के बच्चों के लिए तो मैं ये कहता हूँ कि आप दो साल का सब्सक्रिप्शन लीजिए, और ट्वेल्थ और थर्टींथ के लिए आपकी मर्जी, आपकी चॉइस, जो आपको सही लगे, आप चाहे छः महीने का लो या बारह महीने का लो, वो आपकी इच्छा है, ठीक है। जो भी लो, कोड आपको यही यूज करना है, NEET की कसम, ठीक है। कोड आपको यही वाला यूज करना है। कोड है अनु टेन, अनु क्योंकि अनु मेरा नाम है, टेन क्योंकि टेन परसेंट का मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है अगर आप ये वाला सब्सक्रिप्शन यूज, अगर आप ये वाला कोड यूज करते हो तो। साथ ही साथ आपको मिलता है मेरी गाइडेंस कि कब कैसे पढ़ना है, आ, मतलब कोर्स मटेरियल क्या है, मटेरियल कौन सा यूज करना है, टाइम मैनेजमेंट कैसे करना है, आ, स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, टुवर्ड बिफोर द एग्जाम क्या होनी चाहिए, टुवर्ड ड्यूरिंग द एग्जाम क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, ये सारी की सारी बातों, बातें मैं आपको बताता हूँ बच्चों। अगर आप यहाँ पे मेरी मेंटरशिप में आते हो और बुक्स के लिए क्या करना है, सब्सक्रिप्शन लेते टाइम कोड यूज करना है ये वाला, ठीक है। फीस ये वाली है, अगर आपको लगता है ये फीस ज़्यादा है तो उस केस में आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू ये फीस पे कर सकते हो और वहाँ पे no E M I, no sorry no cost E M I को ऑप्ट कर सकते हो। मतलब तीन महीने, छह महीने या बारह महीने में आप ये सारा का सारा अमाउंट आप अलग-अलग किस्तों के अंदर भर सकते हैं बच्चों, ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़ जाएं। आ, अच्छा हाँ, एक और चीज़, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में कोई एक आपका एक पर्सनल कोच होगा, एक इंसान जो आपकी वर्कशॉप्स अरेंज कराएगा, आपको स्टडी प्लानर बना के देगा, आपके एक्सपर्ट गाइडलाइंस आएंगी और साथ ही साथ टेस्ट का एनालिसिस वो आपके करके देंगे। वो आपको ये समझाएंगे कि भाई क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, कहाँ तुम पीछे रह रहे हो, कहाँ तुम्हें, आ, अपनी जो ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, और इस तरीके से वो आपको बहुत अच्छे से गाइड करेंगे। मुद्दे की बात आप ये मान लो कि पूरा का पूरा हाईवे बिछ जाएगा, पूरा हाईवे बिछ जाएगा आपके सामने, बस चलना है आपका काम तो, ठीक है। और वो, वो बस एक फोकस रखना कि हाँ यार बनना है पंद्रह साल बाद या दस साल बाद या पाँच साल बाद एक बहुत बड़ा डॉक्टर। देखो पाँच साल बाद तुम बहुत बड़े डॉक्टर नहीं बनोगे, MBBS बनोगे, <laughs> ठीक है। उसके लिए प्रैक्टिस चाहिए होती है, बहुत सालों की प्रैक्टिस चाहिए होती है, लोगों का ट्रस्ट आपके ऊपर आना चाहिए, तब जाके आप एक बहुत फेमस और बहुत बड़े डॉक्टर बनते हो, वर्ल्ड क्लास डॉक्टर बनते हो, ठीक है। पर उसके लिए खैर वो तो खैर बहुत बड़ी बात है। The first step is the hardest step, first step is NEET clear करना। उसके लिए हम लोग यहाँ पे ये तैयारी कर रहे हैं। चूंकि यहाँ पे आपको पर्सनलाइज एक्सपीरियंस मिलेगा, इसलिए हम ये कह सकते, इसलिए यहाँ पे जो फीस है वो थोड़ी सी यहाँ पे ज़्यादा है एज कंपेयर टू प्लस। लेकिन खुशी की बात यह है कि कोड है अनु टेन और अनु टेन कोड से यहाँ पर भी टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल जाता है बच्चों, ठीक है बच्चों। चलो, so with that we come to the end of this session और I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब तो आपने कर ही रखा होगा, घंटा जरूर दबा देना, कहाँ गया घंटा, आ, घंटा जरूर दबा देना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें, ठीक है बच्चों। So with that we come to the end of the session. Last में मैं वही कहूंगा जो मैं हमेशा कहता हूं, क्या, एक तो कोड का ध्यान रखना और दूसरी बात यूज खुद तो करना ही करना, नहीं भी करो तो पड़ोसियों को जरूर करवाना, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि just keep growing, keep doing your best and enjoy. जय हिंद, थैंक यू।